बंगलोर में हुई, पूना में हुई, कलकत्ता में हुई, रेलवे स्टेशन पर हुई, हैजराबाद में हुआ, सरोजनी नगर मार्कित में हुआ और हर बार जबाब प्रोसीडिंग निकाल के देखेंगे आतंगवाद पर, हर तीन महिने, चार महिने पर सदन में चर्चा होती थी, और तीन तीन घंटे, चार चार घंटे, पाट पाट घंटे चर्चा होती थी, संकल्प होता था कि आतंगवाद के थिलाब करीद कारवाई की जाएगी और फिर चार महिना के बाद हम लोग चर्चाही करने के लिए बैठते हैं लेकिन 2014 के बाद सरकार में आतंकवाद के खिलाफ जो अधियान चलाएं वो चाहे सर्जिकल स्ट्राइक हो या एरियल स्ट्राइक हो हम नहीं समझते हैं कि 2014 से आज तक कोई बड़ी आतंकवादी घटना ही इस देश में यह आतंकवाद के खिलाफ सरकार की लड़ाई का जो संकल्प हो इसको प्रदर्शित करता है और लेकिन अगर सरकार ने इस आतंकवाद की और यह सब कोई जानता है यह धुरुख सक्त है कि आतंकवाद का जड़ कहा है आतंकवाद का जड़ जमूर एंकास्मीर में और उस जड़ को अगर खाद और पानी मिल रहा है तो वो पाकिस्तान से मिल रहा है यह धुरुख सकते हैं यह हर कोई जानता है लेकिन आतंकवाद के खिलाब आतंकवाद के खिलाब आतंकवाद से लड़ने के लिए इस लिए महादे हम यह कहना चाहते हैं कि उसका खाद पानी भी कहां से मिल रहा है सबको मालू लेकिन अगर सरकार ने आतंकवाद से लड़ने के लिए इस सत्रहवी लोगसभा में सत्रहवी लोगसभा के पहले सत्र से ही हमानिये ग्री मंतरी जो को बढ़ाई तेना चाहते हैं इस बात के लिए कि पहले वे सत्र से ही उन्होंने आतंकवाद के खिलाफ लड़ाई के मनसुवे को और फुष्ट करने का काम किया एनाईये एक्ट में संसोधन किया उन्होंने अनलाफुल अक्टिविटीज जो कानून था उसमें संसोधन किया उन्होंने हम इसका स्वागत करते हैं स्वागत कर से लेकिन लेकिन आख को मालूम है हम हमारी पार्टी 1996 से राष्टिय जनतांतरी गटवंदन के रूप में रही इसके साथ रही आधर निये अटल विहारी बाच पही जी पधानवंतरी थे उस समय से हम लोग इंडिये के साथ हैं आधर निये जॉर्ट सुनेंडी साहथ जो उसमें समता पार्टी के और बाद में जनता दल्यू के हमारे अल्चेट चुआ करते थे वो इंडिये के साथ थे इंडिये के कॉन्वेइनर थे इंडिये के निस्नल एजेंडा ओफ गवर्नेंस में यस बात को लिखा गया है कि 370 के साथ हम लोग कोई छेठचार भी करें हमारी पार्टी की यह मानता रही है कि जो विशेश राजिके का तरजा उसे प्राब था उसके साथ छेठचार नहीं हाँ एक महवल अगर पनता और अगर उसपर आतार रवाई करते तो इसलिए वो अलग बात थी लेकिन आज की परिष्टिती में आपको लड़ाई अतंक बात के खिलाफ लोगना चाहिए था इस विवादास पर विशे को नहीं चूना चाहिए था इसलिए हमारी पार्टी का उन्हें से 96 से यह मनना है जब अतल जी थे और कई लोगों को मालूम है जो इसमें राष्टि जन्तांत्री वेरवी संगर जी को तो मालूम है आदर्नी रक्षामंत्री जी को मालूम है उसमें ते आदर्नी रक्षामंत्री जी आ गए National Agenda of Governance में लिखा हुआ था तो ये सारी चीजें जब लिखी हुई थी तो सब को मालूम है कि हमारी पार्टी भिवादास पर चीजों को और धारा 370 का समर्था नहीं करते हैं तो इसलिए आज भी हम इसका समर्था नहीं करते हैं और इसके पास होने में इसके भागिदार नहीं हो सकते हैं इसले हम सुझन का तरिश्टार्ट